श्री गनेशाय नमहा जी हाँ आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में दस्वे भाव में है ये कर्म भाव है इस दिन मान सन्मान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिती और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते हैं काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है लेकिन अंततार रिजल्ट्स आपके ही पक्ष में रहेंगे दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागे के भरों से बैठने वाला दिन ये नहीं है तो आप कर्म कीजे कर्म का फल आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने के योग बन रहे है कोई जोकिम बरा फैसला भी ले सकते है ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्चने व सारी परिशानिया जो आपको सता रही थी वो नहीं रहेगी सारे काम आसानी से पूरे हो जाएगे सारे पेंडिंग काम पूरे करने के लिए ये समय काफी सही है अगर कोई सरकारे काम कुरुका हुआ है तो उसे जल्द से जल्द पूरा करे सफलता मिलेगी ने दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खोल सकते है बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है मेहनत करे और किसी भी चीज से ना डरे समय आपके साथ है दोस्तो इस दिन पिता से सहयोग प्राप्त होगा पैत्रिक संपत्ती से लाब होने की संभावना है घर में खुशी व एकता का माहोल रहेगा धर्न अरजित करने का ये सही समय है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा ग्रहों की स्थितिया आपको सपोर्ट कर रही है स्टूडन्स को इस दिन मदद ज़रूर मिलेगी competitive exam या सरकारी नोकरी पाने के लिए इस समय उत्तम है दामपत्य जीवन में भी मदूरता रहेगी पती पत्नी के बीच कोई कड़वाहट है तो वो दूर करने का ये सही मोका है जिहां प्रयास करे कड़वाहट दूर हो जाएगी कोई नई चीज या कोई नया वाहन खरीदना चाहते है तो समय अच्छा है बिल्कुल खरीद सकते है अच्छे योग बन रहे है कोई property लेनी है तो भी आपके लिए समय शुब रहेगा कही गोमने या यात्रा पर जाने का सोच रहे है तो जा सकते है यात्रा सफल रहेगी शुब रहेगी आज आपको प्रेमी की तरफ से धर्लाब होने के संकेत है जी हाँ प्रेमी से भावनात्मक सहयोग भी इस समय में मिल सकता है अविवाहित लोगों को अपने शादी से जुड़े प्रस्ताव अपने माता पिता के सामने रखने है तो ये समय आपके लिए सही है दोस्तो इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा थोड़ी बहुत कमरदर्थ की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है स्वास्ते से जुड़ी समस्याय आती भी है तो कोई छोटी मोटी समस्याय आएगी कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी तो कुल मिला के स्वास्ते के लिए ये दिन अच्छा ही रहेगा इस दिन ब्लैक कलर का इस्तिमाल करना आप के लिए लखी साबित होगा और आठ नमबर इस दिन आपके लिए लखी रह सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परेणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मकता फैलती है, जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनके रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चचत के उपर जिन चीज़ों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चचत के उपर रख देते है ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चचत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीज़े हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष